आप इन इटुबर्स के अजीब कहाने को नहीं जानते थे आप जो चैट पे ये इमोजी यूज करते हो इन्हें यूज करना अभी बंद कर दो लेकिन ऐसा क्यों और हर रात सोते समय आपके साथ एक ऐसा धोका होता है जिसका आज मैं परदा फार्च करने वाला हूं और आप रोज कुछ ऐसे चीज़ें यूज करते हो जो कि असल में गलती से बने गई थी वाई वीडियो बहुत ही ज्यादा अलग होने वाला है तो इस पे 20,000 लाइक तो बनते ही है तो अभी लाइक कर दो नमबर आपको लगता है कि हमारा सपना हमें पूरी रात भर आया है लेकिन पूली में इंसान का एक सपना 3-4 सिकेंड जितना चोटा होने से लेकर 20-30 मेट तक बरा हो सकता है और उटने के बाद हमें जो थोड़े-थोड़े सपने जो याद रहते हैं वह वही सपने होते हैं जो हमें रैपिड आई मोमेंट फेस में आते हैं यह ऐसा फेज है जहां न हैं जब उसे हम अपने मुठी में बंद करना चाहते हैं तो बिलकुल पानी की तरह बाहर निकल जाते हैं और हां यह पूरी तरीके से पानी की तरह बहार नहीं करती लेकिन एक ऐसी सिच्वेसेंट जिसमें सेंड जो है वह पूरे पानी जैसा बन जाती है जब सेंड के अगर आप अपना हाथ भी इसके उपर डालोगे तो वह बिलकुल पानी की तरह अंदर चले जाएगा ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो एर है वह सेंड के सेटल नहीं होने देती इसलिए पानी की तरह भी एफ करता है नमबर त्री आप जो यह यूजी यूज करते हो इनके एक्चुल मतलब आप नहीं जानते हैं आप इनको यूज तो करते हो लेकिन इनका मतलब आपको तरीके से नहीं पता जैसे कि यह जो हाथ जोनने वाला इमोजी है हमें लगता है कि यह किसी प्रियर के लिए बनाया गया है तो ऐसा बात नहीं है यह एक्चुली में वाला इमोजी है लेकिन एक्चुली में रिलीफ दिल आने वाली इमोजी है क्यानी कि अक्षर हमारा काम हो जाता है तो हम एकदम रिलीफ फिल करते हैं यह वह दिखाता है नमबर टू डेली हम ऐसी कई सारी चीज़े इस्तिमाल करते हैं जो कि बहुत इंपोर्टेंट है ले सब कैसे हुआ और फिर उन्होंने माइक्रोव बनाने का आइडिया आया फिर फायर क्रैकर जो है उसे चाइना के एक कुक ने गलती से बनाया था को कीचन में एक्सपेरिमेंट कर रहा था ऐसे में उसने चार कोल सरपर और कुछ और चीज़े एक बैंबू में फिट कर दिया इसने ऐसा क्यों किया वो तो वही जाने लेकिन उसके बाद ये बैंबू फट गया और ये देखने बहुत खबसूरत लगा तो बस यही फायर वर्क और इसके बाद स्काई फायर वर्क इंबेंट हुए नमबर वन यूटूबर के साथ कई अजीवो गरीब और इक्स्ट्रीम चीज़े होते रहते हैं जिन में से कुछ तो आपके फ्रेवरिट यूटूबर हो सकते हैं जैसे कि एक बार कैरी मिनाटी को पुलिस दौरा एरिस्ट कर लिया गया था क्योंकि वो रेड़ फोर्ट के दूशी तो पता ही होंगे इनके जो छोटे भाई हैं यानि कि साहिल जोची उन्हें बच्पन में किड्नैप करने की कोशिश की गई थी दो लोगों ने उनका मुव पकड़ा था और उन्होंने साहिल को बाइक में बिठाने की कोशिश की थी लेकिन उतने में साहिल जट